किसी स्त्री की शादी हो गई हो तो उसकी दो पहचान हो, मांग का सिंदूर, गले में मंगलसूत्र। अच्छा, मान लो मांग का सिंदूर ना भरा हो, गले में मंगलसूत्र ना हो, तो हम लोग क्या समझते हैं, भाई ये प्लाट अभी खाली। और मांग का सिंदूर भर गया हो, गले में मंगलसूत्र लटक गया हो, तो हम लोग दूर से ही देखकर समझ जाते हैं कि रजिस्ट्री हो चुकी।
वाह, पता ही नहीं चल रहा है कि ये बाबा हैं या फिर फ्री होल्ड प्लॉटिंग एजेंट। पता ही नहीं चल पा रहा है कि ये बाबा हैं या फिर प्रॉपर्टी डीलर। इनको कुंवारी लड़कियां खाली प्लॉट लगती हैं और शादीशुदा लड़कियां रजिस्ट्री वाला प्लॉट लगती हैं। वाह, पता ही नहीं चल रहा है कि बाबा आध्यात्मिक की फील्ड में है या फिर रियल एस्टेट के धंधे में है। एक स्त्री की पहचान कैसे की जा सकती है, उसके नुस्खे प्लॉट का उदाहरण देकर ये बता रहे हैं। जिस भाषा में ये बाबा बता रहे हैं, इस भाषा में सड़क छाप मवाली भी बात नहीं करते। स्त्री जो अब जिसकी तुलना लक्ष्मी, सरस्वती, चामुंडा, दुर्गा, काली, खप्पर वाली से होती है, जिसको माता का रूप बताया जाता है, देवी का रूप बताया जाता है, उस स्त्री को bageshwar Dham वाले एक बाबा प्लॉट बता रहे हैं। बताइए, किसी प्लॉट की रजिस्ट्री होने का एक ही मतलब होता है कि प्लॉट बिक चुका है। प्लॉट कई बार बिक सकता है, प्लॉट के मालिक भी कई हो सकते हैं। तो कुल मिलाकर बाबा स्त्री प्लॉट नहीं है, स्त्री धरती माँ है, संपूर्ण धरती माँ है। जिस धरती माँ की गोद में बैठकर आप माइंड रीडिंग जैसी कला को भगवान हनुमान का चमत्कार बताते हैं, धरती माँ, धरती माँ को सब कुछ पता है, वो सब जानती है किस पर कौन सा भूत चढ़ा है और कौन किसका भूत उतारता है। धरती माँ को सब पता है। दोस्तों, कुल मिलाकर जो महिलाओं को खाली प्लॉट और रजिस्ट्री हो चुके प्लॉट की नजर से देखता है वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन बाबा नहीं हो सकता। जितने लोगों ने इस बाबा को सुना है वो ये बताएं कि कितने लोग ये सुनना स्वीकार करेंगे कि उनकी माँ रजिस्ट्री हो चुकी प्लॉट है। कितने लोग अपनी अनमैरिड बहनों के लिए ये सुनना स्वीकार करेंगे कि उनकी बहन अभी खाली प्लॉट है। खाली प्लॉट है तो क्या भाई, क्या मतलब है खाली प्लॉट का? आप लोग ही ऐसे लोगों को हिंदू हृदय सम्राट बना सकते हैं। आप लोग अपनी माताओं बहनों को खाली प्लॉट और भरा हुआ प्लॉट सुन सकते हैं। आप लोगों को ही मुबारक हो ऐसे बाबा का हिंदू राष्ट्र जो बहन बेटियों के मैरिटल स्टेटस की तुलना बिकने वाले प्लॉट से करता हो। आपका बाबा आपको मुबारक हो। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा। अगर बात सही लगे ना तो फिर वीडियो में कमेंट जरूर कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।